तो hello guys, welcome back to my channel. तो आज हम डिस्कस करने वाले kotlin क्या होता है। तो बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं। तो ये kotlin होता क्या है, तो यहाँ पे जो दिख रहा है इतना सारा लैंग्वेज लिखा हुआ, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। तो हमारे लिए ये इंपॉर्टेंट है जो मैं आपको बता रहा हूँ। <laughs> तो हमको बस kotlin के बारे में इतना जानना है कि kotlin एक क्रॉस प्लेटफॉर्म लैंग्वेज है। तो इसका मतलब क्या होता है क्रॉस प्लेटफॉर्म का? इसका मतलब ये होता है कि ये ऐसा लैंग्वेज है जो बहुत सारा ऑपरेटिंग सिस्टम में रन करता है, जैसे कि वो विंडोज़ में रन हो जाता है, लिनक्स में रन हो जाता है, मैक ओएस में रन हो जाता है। तो इसका मतलब ये है कि kotlin एक क्रॉस प्लेटफॉर्म लैंग्वेज है जो कि जावा लैंग्वेज से बहुत ही नज़दीक लैंग्वेज है। इसका मतलब क्या हुआ, मतलब कि जो जावा लैंग्वेज है उसके ही जैसा है kotlin language का सेम सिंटैक्स है, बहुत ही जैसा उसी के जैसा काम करता है। और ये जावा वर्चुअल मशीन जेवीएम पे ही kotlin भी रन करता है। तो हमको बस इतना ही जानना है कि kotlin language है वो एक क्रॉस प्लेटफॉर्म लैंग्वेज है और वो जावा जे जेवीएम पे रन करता है और वो बहुत ही क्लोज है जावा प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के। और यहाँ पे डिटेल में लिखा हुआ इसको देख लेना बाद में। उसके बाद हमको जानना है कि Kotlin is used for, Kotlin को हम यूज़ क्यों करते हैं। तो kotlin को हम यूज़ करते हैं एंड्रॉयड ऐप बनाने के लिए, उसके बाद वेब डेवलपमेंट के लिए, फ्रंट एंड के लिए, फिर साइड सर्वर साइड एप्लीकेशन बनाने के लिए, और डेटा साइंस में भी हम kotlin को यूज़ करते हैं। तो अभी तक हम जान चुके हैं कि kotlin क्या होता है, kotlin को हम यूज़ क्यों करते हैं, और आज का लास्ट टॉपिक है कि वाई यूज़ kotlin, मतलब कि हम इसको यूज़ क्यों करें, कहाँ यूज़ करते हैं वो तो हम देख लिए, बट kotlin को यूज़ कहाँ करें, क्यों करें, ये रीज़न जानते हैं। तो kotlin है, Kotlin is fully compatible with Java. Java के साथ बहुत ही अच्छा अच्छा से काम करता है, एकदम जावा के जैसे ही kotlin language है। और ये क्रॉस प्लेटफॉर्म है, बहुत सारा ऑपरेटिंग सिस्टम पे ये kotlin भी रन कर जाता है और ये सेफ तो यूज़ है, kotlin is safe, हम इसको ईजिली यूज़ कर सकते हैं और ये kotlin बहुत सेफ लैंग्वेज है। फिर यहाँ पे दिया हुआ कि Kotlin easy to learn, kotlin बहुत ईजी लैंग्वेज है, इसको ईजी से हम लर्न कर सकते हैं। अगर किसी को जावा आता है तो वो और ईजीली इस लैंग्वेज को लर्न करता है। और Kotlin is free to use, Kotlin एक फ्री लैंग्वेज है, हम इसको ईजिली डाउनलोड करके इसको रन करते हैं। तो आई होप समझ आएगा। तो thanks for watching my video.